Hi guys, welcome to GATE Academy. तो गाइस अगर हम बात करें कि ऑफलाइन वे ऑफ स्टडी ज़्यादा बेटर है या ऑनलाइन वे ऑफ स्टडी ज़्यादा बेटर है, तो गाइस जो ऑफलाइन वाले स्टूडेंट हैं उनको एक एडवांटेज इस बात का मिलता है कि उनको डिसिप्लिन और कंसिस्टेंसी के ऊपर उतना ज़्यादा काम नहीं करना पड़ता जितना एक ऑनलाइन स्टूडेंट जो कि अपने घर पे बैठा है, अकेला बैठा है एक रूम में, उसको करना पड़ता है। क्योंकि एक ऑफलाइन जो स्टूडेंट जो पढ़ता है उस वो अकेला नहीं है, उसके साथ वो काफ़ी सारे स्टूडेंट को देखता है अपने साथ, तो वहाँ से उसको काफ़ी सारा मोटिवेशन मिलता है और डिसिप्लिन और कंसिस्टेंसी वो मेंटेन कर पाता है थ्रू आउट द प्रिपरेशन। तो अगर आप एक ऑफलाइन बैच के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो आपके लिए एक अपॉर्चुनिटी है कि GATE ACADEMY ने ट्वेल्थ जून को टेस्ट कंडक्ट किया है आने वाले बैच के लिए, ठीक है। तो ट्वेल्थ जून को ये आपका टेस्ट होगा बारह बजे। सिलेबस आप इसका देख लीजिए, इंजीनियरिंग मैथ्स है और जनरल एप्टीट्यूड है, और ये बैच है double E, E C, I N, C और एम ई, सिविल इंजीनियरिंग और मैकेनिकल इंजीनियरिंग, इसके लिए ये टेस्ट है, ठीक है। Offline Scholarship Test है, मतलब अगर आप खतरनाक ये टेस्ट फोड़ते हो तो आपको हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप मिल सकती है। मतलब सिर्फ वहाँ आपका रहने का ही होगा, फिर चार्जेस रहने का और खाने का लगेगा, बाकी जो फी है वो बिल्कुल, मतलब फीस तो फिर रही नहीं ना, पूरा स्कॉलरशिप आपको मिल ही गया, हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप, ठीक है। और ये टेस्ट को कैसे विजिट आप करिए, bit L Y Offline Scholarship Test, इसको आप विजिट करिए, या ज़्यादा डिटेल के लिए आप नीचे जो नंबर्स दे रखे हैं यहाँ पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो अगर आप एक ऑफलाइन बैच के लिए प्रिपेयर कर रहे हो या प्लान कर रहे हो तो आपके लिए ये बहुत ही बेटर अपॉर्चुनिटी है कि ट्वेल्थ जून को इस टेस्ट को आप जरूर देना। Thank you.